नमस्कार। आज kahanigold में सुनिए वरिष्ठ कथाकार डॉक्टर वंदना शुक्ल जी की लिखी कहानी, सहर होगी किसी स्याह रात के बाद। कार ड्राइव करते हुए पूरे रास्ते मन में घुमड़ती खलबलियों आशंकाओं से जूझता रहा था। कौन है ये लड़की? कहाँ रहती है? इसके नाते रिश्तेदारों को कैसे सूचित करूँ? लग तो अच्छे परिवार की पढ़ी लिखी रही है, लेकिन इतनी रात ये कहाँ से आ रही होगी अकेली? वो तो मुझे आज ऑफिस से लौटने में देर हो गई थी, सोचा शॉर्टकट से निकल जाऊंगा, और वहीं पे लड़की अंधेरी सुनसान सड़क के किनारे घनी झाड़ियों के पास बेहोश पड़ी मिली। बस एक कुत्ता था पास में जो उसके पास पड़े मोबाइल और डायरी पर्स वगैरह को सूंघ रहा था। लड़की का स्कूटर पास में ही गिरा पड़ा था, जिसमें से धुएं में लिपटी पेट्रोल की गंध अब तक आ रही थी। वारदात हुए ज़्यादा समय नहीं गुजरा था, ऐसा मुझे लगा। सड़क अंधेरी और सुनसान थी। दरअसल सड़क के बीचों बीच जो खड्डे थे शायद बारिश से बन गए होंगे। उन्हीं को बचाते हुए मैंने सड़क से कार कुछ नीचे कच्चे रास्ते में उतार ली थी कि लड़की पर हेडलाइट की रोशनी पड़ी, नहीं तो शायद मैं भी सीधे निकल जाता। मैं कुछ देर वहीं खड़ा रहा कि कोई आ जाए तो कम से कम दो लोग तो हो जाएंगे। एक विचार ये भी आया कि चुपचाप कार स्टार्ट करूं और मैं भी चलता बनूं। पता नहीं लड़की जिंदा है या मर गई है, लेकिन जिंदा हुई तो हो सकता है कि कई लोग यूं ही देख निकल भी गए हों। पुलिस के झमेलों को कौन नहीं जानता, लेकिन न जाने क्यों मेरा मन नहीं माना। कभी कभी ऐसे वक्त में जब मस्तिष्क अनिश्चितता और ऊहापोह की नदी में गहरे डूबता जाता है, ये या वो, और विवेक एक निरीह बालक सा किसी कोने में दुबक कर खड़ा हो जाता है, तब निर्णय एकाएक हमारी असोची किसी भी क्रिया के जिम्मे आ पड़ते हैं। ये या वो में से कोई एक औचक चुन लेना हमारी विवशता होती है। मेरे साथ भी यही हुआ। मैंने ज़मीन पर गिरे उसके मोबाइल और डायरी उठा लिए जो वहीं बिखरे सामान के साथ पड़े थे। उसी के बैग में डालकर बैग कार में रख दिया। लड़की को बाहों में उठाया और कार की पिछली सीट पर लिटा दिया और सीधे कार दौड़ा दी प्राइवेट हॉस्पिटल चिरायु की ओर, जो वहाँ से सबसे निकट था। जो होगा देखा जाएगा, मैंने सोचा। जो भी होगा आत्मग्लानि की तकलीफ से बेहतर ही होगा। माँ को फ़ोन कर दिया, आज ऑफिस में काम ज़्यादा है, पूरा होते ही आ जाऊंगा, फिक्र मत करना। सच कह देता तो खामखा और चिंता करती। वो तो गनीमत थी कि मेरी गिड़गिड़ाहट पर तरस खाकर प्राइवेट अस्पताल के उस जूनियर डॉक्टर ने क्यूबिकल्स में से कोने वाले उस खाली प्राइवेट रूम के पलंग पर कुछ देर उसे लिटाने की इजाज़त दे दी थी। बेहोश लड़की के बदन पर ओढ़े झीने दुपट्टे को हटाकर मैंने अब चादर से ढक दिया था, जो बेड के पायताने पर रखी हुई थी। कमरा छोटा और हवादार था, जिसमें दो पलंग, दो कुर्सियाँ।
और दोनों पलंगों की बगल में एक एक छोटी मेज थी जो खाली थी। ये व्यवस्था कुछ देर के लिए थी, लेकिन डॉक्टर ने इलाज के लिए मना कर दिया था। No sir, we can't help you, this is a police case. मैं बेहद उलझ गया था। बॉस की पहचान अच्छी है, सो उन्हें फ़ोन पर पूरा माजरा बताकर उनकी हेल्प लूँ। वो सीएमओ या अस्पताल प्रबंधन से बात करेंगे तो कम से कम इलाज तो शुरू हो जाएगा। पर ये बेहोश है, खून भी बहता जा रहा है, इसे अकेला छोड़ना भी ठीक नहीं। लेकिन नहीं जाता तो इसका इलाज कैसे होगा? लड़की का कोई अता पता भी नहीं, कहाँ फ़ोन करें, क्या करें। दिल से मस्तिष्क तक जाने वाली रक्त नलिकाओं में मानो बर्फ जम गई थी, सफ़ेद पारदर्शी ठोस बर्फ। हार कर मैं किन कर्तव्य विमूढ़ सा बैठ गया वहीं और लाचारी से लड़की का चेहरा देखता रहा। मन ही मन पारिवारिक संस्कारों और बड़े बूढ़ों की सीखों को भी कोसा मैंने। लड़की की दुबली पतली काया पलंग पर अचेत पड़ी थी। उसकी आंखें सूजी हुई थी। उसकी कनपटी और माथे से अब भी खून बह रहा था, जो गालों तक आकर वहीं सूखे जा रहा था। उसे देखकर एक वितृष्णा का भाव अंतर में कहीं उभर रहा था। न जाने कहाँ से आ रही थी ऐसी वैसी कोई लड़की। कॉल गर्ल पता नहीं कौन है। अजीबो गरीब मन स्थिति हो गई थी मेरी। खुद पर गुस्सा भी आ रहा था। पड़े रहने देता वहीं, मर जाती और क्या। अब तो गले की हड्डी हो गई है, न यहाँ रह सकता न इसे छोड़कर भाग सकता। घन घन लड़की की बगल में पड़ा उसका मोबाइल बजने लगा था। मैंने लपक कर उठा लिया। लड़की अब भी मरणासन्न पड़ी थी। हेलो, मैंने कहा। हेलो, आसिफ बोल रहा हूँ, आप कौन साहब हैं? हीना का फ़ोन आपके पास कैसे? उसकी आवाज़ में घबराहट थी। मैंने अपना परिचय दिया और संक्षिप्त में सारा वाक्य बताया। ये भी कहा कि हम चिरायु अस्पताल में हैं, प्लीज़ आप लोग जल्दी आ जाइए, इनकी हालत ठीक नहीं। पुलिस केस कहकर डॉक्टर हाथ नहीं लगा रहे हैं। आसिफ कुछ देर चुप रहा, शायद यकीन नहीं कर पा रहा था। नया सवेरा अखबार से बोल रहा हूँ मैं। किन लफ्ज़ों में शुक्रिया अदा करूँ साहब आपका। बस आप वहीं रुकिए, हम अभी हीना के इलाज का बंदोबस्त करने की कोशिश करते हैं। लड़की का दोस्त जल्दबाजी में था। ठीक है, फिक्र न करें, मैं हूँ उनके पास, मैंने उसे यकीन दिलाया। बट प्लीज़ कम सुन, मुझे घर भी जाना है, अर्जेंसी है। ये सच था, माँ अकेली हैं, जल्दी घबरा जाती हैं, टाइम पर न पहुँचो तो। Don't worry, I am on my way. Phone बंद हो गया। कुछ राहत मिली। लड़की बीच बीच में हल्की सी होश में आती, दर्द से कराहती। वो अपनी कांपती पतली उंगलियों को बेचैनी से चेहरे पर फिराती, बहुत हौले हौले।
माथे पर दर्द की एक लकीर खिंच जाती और फिर बेहोशी छा जाती उस पर। उसके बाल बिखरे थे और खून में सनकर माथे और कनपटी पर चिपक गए थे। मैं उसके सिरहाने ही खड़ा था। हमारे बीच खामोशी थी। मैं उससे बात करना चाहता था। उससे कहना चाहता था कि अब तुम सुरक्षित हो। इलाज के बाद सब ठीक हो जाएगा। हौसला देना चाहता था मैं उसे। लेकिन इतनी रात में शरीफ घर की लड़कियाँ बाहर होती हैं क्या? मेरी आंखों में एक हिकारत उतर आई। शक के कीड़े ने अपना घर बना लिया था मस्तिष्क में। खैर, इंसानियत के नाते ये मेरा कर्तव्य था। अब इसके घर वाले आ जाएं तो भला कटे। अचानक कमरे में तीन चार नर्सें, डॉक्टर और अन्य कर्मचारी आ गए। कमरे में खलबली सी मच गई। सर, डॉक्टर का फ़ोन आया है, उन्हें अभी ऑपरेशन थिएटर में ले जाना होगा। पुलिस की कार्रवाई बाद में होगी, नर्स ने कहा शायद मुझसे। और मेरी कोई प्रतिक्रिया पाए बिना वे उसे स्ट्रेचर पर ले जाने की तैयारी करने लगे। मैं खिड़की के पास कोने में खड़ा हो गया। अचेत लड़की को बेड से स्ट्रेचर पर शिफ्ट करते हुए लड़की के ऊपर ओढ़ा हुआ चादर खिसक गया और उसके अस्त व्यस्त और फटे हुए कपड़ों में से लहूलुहान अंग दिखाई देने लगे। स्ट्रेचर ले जाने वाले दोनों हट्टे कट्टे वार्ड बॉय ने एक दूसरे को देखा। हल्की सी मुस्कुराहट की एक लकीर उनके चेहरे पर खिंच गई। हालांकि इस अनजान लड़की से मेरी ये पहली ही मुलाकात थी, वो भी कुछ ही पलों पहले हुई थी, पर न जाने क्यों मुझे उसे देखकर लड़कों का इस तरह मुस्कुराना अच्छा नहीं लगा। मैंने बेहोश लड़की को चादर फिर उड़ा दिया। उस भरे पूरे अस्पताल में भी मुझे लगा कि इन दो मुस्टंडों के भरोसे उसे नहीं छोड़ना चाहिए, लिहाजा मैं भी उसके पीछे जाने को हुआ, लेकिन कमरे के दरवाजे पर ही नर्स ने मुझे रोक दिया। वो लड़की को लेकर चले गए। नर्स के हाथ में एक फॉर्म था। आप कौन हैं इनके? नर्स की आवाज़ और लहजा रौबदार थे। कोई नहीं, बस एक राहगीर जो इन्हें घटना स्थल से उठाकर यहाँ तक लाया। ठीक है, यहाँ साइन कर दीजिए। फिलहाल आप ही इनके अटेंडेंट हैं। उसने फॉर्म आगे बढ़ा दिया। लेकिन मैं, देखिए पेशेंट की हालत बहुत नाजुक है, काफ़ी खून बह गया है, यदि इलाज नहीं किया गया तो। अजीब स्थिति थी। वक्त बहुत कम था, मैंने साइन कर दिए, कोई चारा भी नहीं था। और हाँ, जाइएगा नहीं, नर्स ने मुझे हिदायत दी। जी ठीक है, मैंने उन्हें आश्वस्त किया। नर्स का पत्थर जैसा भावहीन चेहरा और यांत्रिक भंगिमाएं मुझे अचंभित ही नहीं, किंचित आतंकित भी कर गईं। मैंने महसूस किया कि इन अस्पताल कर्मचारियों के लिए कोई भी घटना और दुर्घटना कितनी आम और रोज़मर्रा की चीज़ होती है। कोई रहम, कोई सरोकार ही नहीं। या शायद समूचा समाज इतना ही संवेदनहीन हो चुका है। मैं कमरे से बाहर आया, लेकिन तब तक वो लोग स्ट्रेचर लेकर कहीं ऑपरेशन थिएटर में घुस गए थे। मैं वापस रूम में लौट आया और वहीं कुर्सी पर बैठ गया। अब बिस्तर खाली था। बेड पर बिछा सफ़ेद झक्क चादर खून के धब्बे और सिलवटों से बदरंग हो गया था। मेरी नज़र तकिए के पास रखी लड़की की उस डायरी और मोबाइल पर पड़ी। मैंने मोबाइल तकिए के नीचे रख दिया और डायरी उठा ली।
बस यूं ही डायरी के पन्ने पलटने शुरू कर दिए, इस उम्मीद में कि इसमें लड़की का कोई फ़ोन नंबर या पता मिल जाए। डायरी पर मिट्टी और खून के कुछ दाग थे। ये उसकी व्यक्तिगत डायरी थी। पहले पन्ने पर पौलो कोलो की कुछ पंक्तियाँ थीं। हम विद्रोही समय में पैदा हुए हैं, इसमें हम अपनी सारी शक्ति उड़ेलते हैं। हम अपनी ज़िंदगी और जवानी का जोखिम उठाते हैं। अचानक हम डरने लगते हैं और शुरुआती जोश के सामने असली चुनौतियाँ आती हैं तो थकान, अकेलापन और अपनी क्षमताओं के बारे में संदेह उस जोश की जगह ले लेता है। हमने देखा है कि हमारे कुछ दोस्त पहले ही हार मान चुके हैं। हम मजबूर हैं अकेलेपन का सामना करने को, सड़क को खतरनाक मोड़ों के मुताबिक चलने को, थोड़ी सी गिरावटें झेलने को, जबकि आसपास कोई नहीं जो मदद करे। और अंत में हम खुद से पूछते रह जाते हैं, क्या ये सब इस लायक है कि इतनी कोशिश की जाए? पौलो कोलो। अंतिम पंक्ति को रेखांकित किया गया था। मैं डायरी के पन्ने पलटने लगा। बीच का कोई पेज। 28 दिसंबर। ठीक तीन दिन बचे हैं नए साल के। काश कभी ऐसा हो जब आदमी किसी नए बरस में नए सपनों के साथ दाखिल हो कि सुबह उठे और देखे कि दुनिया बदल चुकी है। सदियों से औरत मर्द, न्याय अन्याय, आम और ख़ास, इंसानियत और हैवानियत, पूंजीपतियों व गरीबों के बीच चल रही ये जंग खत्म हो चुकी है। हर जगह अमन, चैन और खुशहाली है। नाइंसाफ़ी और दरिंदगी का वक्त गुजर चुका है। कभी कभी मेरे ख्वाब किसी जंगल में भटक जाते हैं और उस जंगल की उसर ज़मीन और बीहड़ झाड़ियों में उलझकर वो लहूलुहान हो जाते हैं। मुझे सचमुच ताजुब होता है कि सदियां और पीढ़ियां इन्हीं बुरे ख्वाबों और जख्मों के बीच छटपटाती जीती मरती रही हैं। एक सपने में मुझे कोई दूसरा सपना झिझोड़ कर न उठाए, ऐसा कम ही हुआ है। काश मेरा वक्त भी मेरे साथ ही शुरू हुआ होता। मेरी उत्सुकता बढ़ने लगी। हालांकि किसी की व्यक्तिगत डायरी पढ़ना सभ्यता के खिलाफ होता है, फिर भी। दस जनवरी। अम्मी को न जाने क्यों दहशत होती है मेरी इस जिद से। कहती हैं अखबार नवीसी तो मर्दों का पेशा है, ये भी कोई शौक है भला लड़कियों के। रात दिन गुंडों मवालियों से पाला पड़ता है, रात बिरात घर आना, और फिर तुम्हारे अब्बू भी तो किसी बड़े ओहदे पर नहीं, मामूली से एक क्लर्क हैं, कुछ वारदात हो तो बचा भी नहीं पाएंगे, आगे पीछे कोई नहीं। मैं कहती हूँ यानी ओहदेदार लोग बेखौफ हो कोई भी वारदात करने को आज़ाद हैं, क्योंकि उनके आगे पीछे उन्हें बचाने वाले तमाम लोग हैं। तुम बहुत बहस करती हो, अम्मी खींच कर कहती हैं और फिर आवाज़ में नरमाई लाकर समझाती हैं। तुम्हारा आम आदमी से सरोकार, ईमानदार और बेखौफ होना जानते हैं। हम तारीफ भी करते हैं, लेकिन आजकल इंसान इन खूबियों के साथ आसानी से नहीं जी सकता बिटिया। ज़माना बहुत ख़राब है। लड़कियों को थोड़ा तहजीब और डर कर रहना ज़रूरी है। कैसे समझाएं तुम्हें?
अम्मी, ज़माना तो सभी के लिए ख़राब है, फिर लड़कियों ने ही ऐसा क्या गुनाह किया है जो उन्हें डर कर छिप कर रहना चाहिए? मेरी इस दलील पर अम्मी बेबस और खामोश हो अपने काम में लग जाती हैं, पर उनकी खामोशी मेरे दिल पर हथौड़े सी टनटनाती रहती है। मुझे लगने लगता है जैसे मैं सांस के साथ ऑक्सीजन नहीं बल्कि कोई गाढ़ा जहरीला धुआं खींच रही हूँ। धमनियों में एक घुटन भरी बेचैनी दौड़ रही है। फिर वही सवाल, सैकड़ों सवाल जो सदियों से बुत की तरह खड़े हैं, नंगे, जिनके कोई जवाब नहीं, जिनका कोई समाधान नहीं। ऐसे बेजवाब सवाल दिल के किसी अंधेरे कोने में जाकर एक नश्तर से धंस जाते हैं और टीसते रहते हैं गाहे बगाहे। अल्लाह, कितने सवालों से भरी है ये दुनिया। गोया ये नारंगी के आकार की पृथ्वी सवालों के रेशों से ही बुनी है। आग में भी तो एक शेड नारंगी होता है ना। सवाल ही सवाल, आग ही आग। मैं अम्मी की इस खामोशी की पीठ से आंखें फेर अपनी अगली कवायद में मसरूफ़ हो जाती हूँ। अम्मी भी अपने घरेलू कामकाजों में मशगूल, पर हम दोनों जानते हैं कि हमारी ये बहसें एक दूसरे की रूहों में उलझ गई हैं, जिन्हें सुलझाने का जिम्मा भी अम्मी का ही है। मैं तो ज़िद्दी ठहरी ना, ऊपर से अपने अब्बू की बेटी। बीस जनवरी, आज मैंने छुट्टी ली है, थकान उतारना चाहती हूँ। ऊपर से जाड़ा भी बहुत है। किसी खबर के सिलसिले में तमाम कानूनी किताबें उलट पुलट डालूं, दुश्मनों को नाको चने चबवाने का हौसला रखूं, बड़े से बड़े तीस मार खान से भिड़ लूं, बहस में पसीना निकलवा दूं, लेकिन जाड़े के दिनों में अम्मी से लिपट कर लिहाफ में गुड़मुड़ी होकर सोना मुझे आज भी सबसे अच्छा लगता है। अम्मी मेरे बालों में हाथ फेरती हैं और मैं अम्मी के पेट पर हाथ रख कर उनसे तमाम सवाल करती हूँ। मेरी ज़िंदगी की कुछ निखालिस खुशियों में से एक ये भी है। अम्मी आप ही तो बताती हैं कि आपके वालिद भी निहायत तरक्की पसंद और बेखौफ इंसान थे। दुनिया एक दिन ज़रूर बदलेगी, ये ख्वाब देखा करते थे। आप ये भी तो फ़ख्र से कहती थीं कि मैं बिल्कुल अपने नाना पर गई हूँ, कि नाइंसाफ़ी और झूठ से नफ़रत है मुझे। अम्मी कहती हैं उम्र के साथ वो भुलक्कड़ होती जा रही हैं। क्या भरोसा अपनी ये पुरानी यादें वो कहीं रख कर भूल गई हूँ। एक खौफ की पतली सी लकीर खिंच जाती है मेरे भीतर। अम्मी खामोश रहती हैं। मेरा डर एक कदम और बढ़ जाता है। मैं एक और सवाल का पौधा अम्मी के जेहन में बो देती हूँ। शायद अम्मी की चुप्पी के भीतर दाखिल हो ये दहशत अपनी मुट्ठी में दबा बैठ जाना चाहती हूँ अपने यकीन में, ताकि खौफ से निजात पा सकूँ। गूंगे बहरों लाचारों की तरह सब देखते चले जाना और खून के घूंट पीते रहना। अम्मी क्या ये ठीक है? खामोशी का ये सिलसिला आखिर कब तक, कब तक ये नाइंसाफ़ी चलती रहेगी इन हुक्मरानों दरिंदों की? पहल तो किसी न किसी को करनी ही होगी ना। आखिरकार अम्मी की खामोशी टूटती है। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे या अब्बू के पहले नाइंसाफ़ी और हैवानियत देखकर किसी का खून नहीं खौला होगा?
और पहल की तो थी पहल उन तमाम अफसाना निगारों, ईमानदार और तरक्की पसंद नेताओं, शहीदों, अपने हकों के लिए आवाज़ उठाने वाली औरतों ने। देखा तो था ख्वाब एक उम्दा मुल्क बनाने का इसे। क्या नतीजा रहा? पहले से भी बदतर हालात हो गए हैं। अम्मी कुछ देर खामोश रहती हैं, फिर मेरी सोच को सहलाते हुए अपनी समझाइश जारी रखती हैं। मेरी जान जानते हैं कि अभी खून गर्म है तुम्हारा और ताकत है शरीर में, इसलिए ये सोचती हो, पर खैरियत तो इसी में है बिटिया कि नज़रें बहुत दूर तक न दौड़ाओ, बस अपने घर परिवार की हिफाजत करो और खामोशी से सब देखते रहो। अम्मी अपने बच्चों का तो बेजुबान जानवर कीड़े मकोड़े भी पेट भर ही लेते हैं। बात तो तब है जब पूरी इंसानियत के बारे में सोचा जाए, जुल्मों के खिलाफ आवाज़ बुलंद की जाए। डरना कैसा, और डरे भी मौत से, जानवरों से नहीं बल्कि मर्दों से, उनकी जातियों से जिन्हें किसी औरत ने ही पैदा किया है। पता नहीं अम्मी मेरी सफाई पर कितना एतबार रखती हैं, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ कि इस बहस में वो हर बार हारती हैं और बार बार जीत की गुंजाइश के बगैर हारती जाती हैं, पर थकती नहीं। अपनी उम्र के इस सफ़र तक मैंने जितना भी सुना, देखा, पढ़ा और समझा, उसमें सिर्फ एक कोशिश पर भरोसा कर सकी, वो था मेरे इस प्रोफेशन का चुना जाना, क्योंकि मेरा यकीन अब तार तार हो रहा था हुकूमत, मजहबी वादों, दाओं, फिराक परस्तों, कानून सब पर। तब लोकतंत्र के इस चौथे खंभे पर अपनी बची खुची उम्मीद की नज़रें गढ़ा दी, जो शायद मेरे यकीन का आखिरी पड़ाव था। मेरे लिए क्राइम रिपोर्टर की हैसियत से किसी अखबार में काम करना मेरा ख्वाब था, मेरा पैशन। अम्मी भरोसा करो कि डर कर रहना किसी भी मुश्किल का सामना करने से अधिक खौफनाक होता है। बुज़दिली किसी अन्याय का तोड़ नहीं। सत्ताईस जनवरी। मुझ जैसे सिरफिरे लोगों की हर सुबह एक नए जन्म की तरह होती है। कई बार जब सवेरे की चाय पीते हुए कुछ देर के लिए टीवी पर खबरें देखती हूँ, उनमें मेरी मौत की कोई खबर नहीं होती, तब जिंदा होने का यकीन पाती हूँ। हालांकि मैं आम लोगों से थोड़ा अलग हूँ, जिनके लिए मौत को सोचना या मौत का ख्याल मौत से भी खौफनाक होता है। सच कहूँ, मुझे डर मौत से नहीं, ज़िंदगी से लगता है, अपंग और लाचारी से भरी ज़िंदगी। कोशिश करती हूँ कि दुनिया जहाँ के पचड़े और फितूर घर में लेकर ना आऊँ। मेरा ये चाहना मेरी अम्मी के प्रति मोहब्बत और फ़िक्र से करीबी ताल्लुक़ रखता है, सो हमेशा मुस्कुराती दाखिल होती हूँ घर में। लेकिन मेरी जान, मेरी अम्मी मेरे साए को देखकर भी मेरी तबीयत का अंदाज़ा लगा लें। हम दोनों के बीच चाय एक राहत भरा सुकून है। अम्मी जानती हैं कि चाय की चुस्कियाँ मुझे न सिर्फ अपने विगत से कुछ देर के लिए ही सही दूर कर देगी, बल्कि इनसे हम अपने अंदरूनी और बाहरी माहौल से रिश्ता सुकून से कायम कर लेंगे।
दो फरवरी, हम एक अजीबो गरीब वक्त में जी रहे हैं। राज्य सत्ता, कॉरपोरेट सत्ता और माफिया संस्कृति, इन सबने मिलकर वाकई एक आम आदमी का जीना दूभर कर दिया है। ये एक आदमखोर सभ्यता है। आठ फरवरी, जब से मैंने उस दलित नाबालिग लड़की को भरे बाजार से उठाकर ले जाने और उसके साथ सामूहिक बलात्कार करने वाले उन तीन मशहूर लोगों की औलादों के खिलाफ मोर्चा खोला है, उसकी तह तक जाने का फैसला किया है। उसी की शिनाख्त करते हुए कसूरबार मुजरिमों को कटघरे में खड़ा करने की कसम खाई है। सर पर ही नहीं, मुझ पर भी कई रसूखदारों का दबाव बढ़ता जा रहा है। कई फ़ोन आ चुके हैं, किसी ने धमकी दी है तो किसी ने मुंह मांगा पैसा देने की गुजारिश। ताज्जुब है, क्या पैसा इतना क्रूर होता है कि लड़की की इज्जत और नाइंसाफ़ी को भी सिरे से नकार दे, दरकिनार कर दे? क्या उन लोगों को माँ बहन जैसे रिश्तों में यकीन नहीं, या वो भी इनके लिए सिर्फ एक जिस्म है? बलात्कार एक यौन विकृति है। बलात्कारी एक औरत के जिस्म का शिकार करता है और ऐसे पशु की नस्ल को हमें ख़त्म कर देना है। आसिफ, मुझे तुम पर भी आश्चर्य हुआ था सचमुच, जब तुम जो मेरे इस मुहिम के इकलौते तरफदार थे और कहते थे कि मुझे तुम पर फ़क्र है, हीना तुम और लड़कियों से बहुत अलग हो। तुम्हारा यही अलग होना मेरे दिल में तुम्हारे लिए इज्जत और मोहब्बत के लिए ज़िम्मेदार है। खौफ बुज़दिली है। याद रखो, डरपोक कौमें इनकलाब नहीं करती। लेकिन उस दिन तुमने कहा, हीना देखो तुम लड़की हो, नहीं जानती दुश्मनी का मतलब वो भी मर्दों से। क्यों मर्दों के अहंकार को चुनौती दे रही हो तुम? मैं ताज्जुब से देखती रही थी तुम्हारी तरफ आसिफ, ये तुम कह रहे हो? सड़कों, दुकानों, मॉलों, बाजारों से लेकर अफसरों, वकीलों, दफ्तरियों, पुलिस चौकियों, न जाने कितने घूमते फिरते लिजलिजे जीवों से अलग दिखते थे तुम मुझे। दहशत गर्जी और हैवानियत से फ़क चेहरा एक इंसान का, एक जाबाज जो इंसाफ के लिए कुछ भी कर सकता है। आसिफ, तुम ही तो मेरा हौसला हो। जब सब मुझे पीछे धकेलते, तुम कहते नहीं आगे बढ़ो। जैसे जैसे धमकियां बढ़ रही हैं, ताज्जुब है खौफ की जगह मेरे हौसले और बुलंद हो रहे हैं। मुझे बहुत अजीब लगा जब सर के पास एसपी ऑफिस से फ़ोन आया कि उस सामूहिक बलात्कार वाले केस पर लिखना बंद होना चाहिए। इस तरह की खबरें जनता में रोष पैदा करती हैं, विध्वंसक स्थितियां निर्मित होती हैं। मीडिया का काम माहौल को शांत करना है, भड़काना नहीं। इसके बाद उनकी चेतावनी थी, यदि ये सिलसिला रोका नहीं गया तो कार्रवाई की जाएगी। सर ने मुझे बुलाकर ये पत्र पढ़वाया। मुझे ताज्जुब हुआ। सर, आपको नहीं लगता कि यह आदेश अभिव्यक्ति की आज़ादी का मखौल है? मैंने कहा। नए नए अजीबो गरीब वाक़े पेश आ रहे थे।
उन्हीं में से एक ये था, जब सर जो निर्भीकता की सरेआम वकालत करते रहे हमेशा, अब वो ही मुझे रोक देने के लिए कह रहे थे, बल्कि एहतियात के मद्देनज़र दूसरे सेक्शन में भेज देने का मंसूबा भी बना रहे थे। ये कहकर कि हीना, मैं तुम्हें किसी ख़तरे में डालना नहीं चाहता। तुम एक लड़की हो, वो भी अल्पसंख्यक समुदाय की, तुम पर खतरा दोहरा है। सर मेरी फ़िक्र छोड़िए, सिर्फ मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए। क्या वो पीड़िता लड़की किसी रसूखदार और रईस बाप की बेटी होती तब भी हम ये बहस कर रहे होते, या फिर वो अपराधी किसी सामान्य परिवार से ताल्लुक़ रखते तब? सर कुछ देर सोचते रहे थे। पेपर वेट उनके हाथ में था जिसे वो गोल गोल घुमा रहे थे। बात समझने की कोशिश करो हीना, ये वक्त बहस का नहीं। सर ये अखबार आपका है, आप मालिक हैं इसके, आप जो फैसला लेंगे। लेकिन मेरी आपसे यही गुजारिश है कि मुझे इस केस की सच्चाई लिखने दी जाए ताकि सच जनता के सामने लाया जा सके। इस दरिंदगी के वाक्य को आम और ख़ास सबकी आंखों के आगे से गुजरना ही चाहिए। उन दरिंदों पर भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छिहत्तर बलात्कार का आरोप का मुकदमा चल रहा है। देखें तो कितने लंबे हैं आपके कानून के हाथ। देखो ही ना, बात समझने की कोशिश करो, बहुत नाजुक मामला है ये, कुछ भी हो सकता है। तुम जानती तो हो कि अपराधी किस वर्ग और हैसियत से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए मैं तुमसे। नहीं सर, लड़ने दीजिए उसे, वो अकेली नहीं। और फिर जब सफ़र शुरू होता है तब आदमी अकेला ही होता है, हुजूम तो बनता जाता है। तब कितने और कहाँ कहाँ अल्पसंख्यक होंगे और कहाँ बहुसंख्यक, इन सब का हिसाब किताब नहीं रखता। हत्यारों गुनहगारों के चेहरे नहीं होते सर, ना ही कौम, वो सिर्फ दरिंदे होते हैं और उन हम शक्लों का सिर्फ एक नाम होता है, हत्यारे। आसिफ ने मेरी हौसला अफजाई की तो मुझे बहुत राहत मिली। आसिफ तुम बहुत अच्छे हो, बहुत नेक। उन्नीस फरवरी। कचहरी में उस पीड़िता बच्ची को बुलाया गया सुनवाई के लिए। वो अपने वालिदैन के साथ वहाँ पहुँची। उसने अपना बयान बदल दिया। वो मेरा दोस्त था, मैं सहमति से गई थी उसके साथ। उसके दोस्तों ने मुझ पर कोई ज़्यादती नहीं की। केस लगभग सॉल्व हो चुका था। मैं इस लड़की के घर गई। मैंने उससे पूछा, क्यों किया तुमने ऐसा, क्यों दिया गलत बयान, जबकि उस दिन तुम्ही ने कहा था कि उन तीन जल्लादों ने तुम्हें बुरी तरह नोच खसोट डाला था। ये लोग तुम्हें मेले में से जीप में बिठाकर ले गए थे जबरन। बच्ची आंखें झुकाए बैठी रही। मैडम आपके हाथ जोड़ रहे हैं, हमें हमारे हाल पर छोड़ दो। वैसे भी अब बचा ही क्या है ज़िंदगी में, समाज में तो इज्जत रही नहीं।
इससे भी अब कौन शादी करेगा, बर्बाद हो चुके हैं। हम जानते हैं ये, लेकिन घर के किसी सदस्य को मरता भी तो नहीं देख सकते। इज़्ज़त ऐसी चीज़ है इस देश में, जो जब तक बची है खैर मनाओ। जिस दिन चली गई उस दिन अफसोस, बस हम जैसे लाचार गरीब लोगों के हाथ में अफसोस मनाना ही लिखा है। उसके पिता ने कहा, जी आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, लेकिन क्या आप नहीं चाहते कि अब इन कहावतों का अंत होना चाहिए, ताकि आपकी पुश्तें ये नाइंसाफ़ी ना झेलें? हालातों के सामने हथियार डाल देना ये कैसी मजबूरी है? क्या इस झूठ का बोझ दिल पर रखकर ज़िंदगी भर खुद को माफ़ कर पाएंगे आप? मैंने समझाने की कोशिश की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं था, जानती थी। इतिहास फिर दोहरा रहा था खुद को। वापस घर लौटते वक्त बहुत थकान महसूस कर रही थी मैं। सत्ताईस फरवरी। लोग पीछे पड़े हैं मेरे, न जाने कौन लोग हैं वो। दिन रात फ़ोन की घंटियाँ गनगनाती रहती हैं। बुज़दिल, डरपोक, जो अंधेरों की ओट में अपना कारोबार चलाते हैं, दहशत फैलाते हैं। फ़ोन पर सुनाई देने वाली हर आवाज़ मुझे इसी नाइंसाफ़ी के जिन्न की आवाज़ लगती है। मैं चाहूँ तो फ़ोन बीच में बंद कर सकती हूँ, लेकिन सुनना चाहती हूँ उन जल्लादों के मंसूबे, भाषा, गालियाँ, धमकियाँ। उनमें सुनाई देती है मुझे आज़ाद भारत की सिसकियाँ, डेमोक्रेसी का मजबूर और रक्त रंजित चेहरा। क्या हार मान लूँ? क्या पीछे हट जाना चाहिए मुझे इस मुहिम से? क्या मुझे भी शामिल हो जाना चाहिए उन दहशत गर्ज और कायर लोगों की जमात में, जो ज़िंदा होने की गलतफहमी पाले मरे हुए लोग हैं, जिन्होंने अपनी रूह इन गुनाहगार दरिंदों के हाथ गिरवी रख छोड़ी है? नहीं, मैं हर जाति और अन्याय का अंत तक पीछा करूंगी। वैसे आसिफ कहता है कि जिस मीडिया की रोशनी में तुम आगे बढ़ रही हो उसका सच जानती हो। ये मीडिया रोबोट की तरह एक आत्मा रहित देह है, एक बहरा पथ प्रदर्शक जिसके सिर्फ आंखें और जुबां हैं। कितना चीखोगी इसके सामने तुम, जब तक तुम एक वाक्य कहोगी मीडिया की हेडलाइन पर कोई दूसरी खबर चस्पा होगी। उफ, एक के बाद एक दिल दहला देने वाले वाक्य। कभी कभी लगता है जैसे पूरा मुल्क गुनाहों और गुनाहगारों के शिकंजे में जकड़ चुका है। आखिर कब खत्म होगा इनका सिलसिला? मर्द की मर्दानगी का सबूत महज यही वारदातें रह गई हैं। या अल्लाह, ये दुनिया महज एक सुलगती हुई तिल्ली की और मुखातिब है। आखिर कब तक इस उदास उकताई धरती पर ये ठंडा अंधेरा पसरा रहेगा? रोशनी सूर्य का पर्याय क्यों नहीं? क्यों रोशनी का तिलिस्म ये तीली और उसके मुहाने पर लिपटा ये बारूद जानता है कि अंधेरों का राज इस तीली में ही गुम है। इस रोशनी के मायने सिर्फ लपट क्यों, उजाले क्यों नहीं? बहुत ही जटिल हालात हैं, सब कुछ उलझा हुआ। सच कहते हो तुम आसिफ, जब सब लोग खुद को खुश और तृप्त दिखा रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, गैर कानूनी जरियों से कमा रहे हैं, वो भी, और भूख को परे खिसका पत्थरों पर अपनी किस्मत फोड़ रहे हैं वो भी।
होठों को सिले सब जिए जा रहे हैं, गिरते पड़ते। फिर मैं भला क्यों परेशान हूँ? क्यों नहीं मैं भी अपने कानून की तरह बहरी अंधी हो जाती, बस अपने में मस्त। पंद्रह मार्च, अम्मी कह रही हैं शादी कर लो। आसिफ कह रहा है पहले तुम अपना भूत उतार लो, समाज सुधार का, तब निकाह करेंगे। लेकिन ये भूत कभी उतरेगा क्या? अब समझ में आया कि क्यों इस देश की आधी से ज़्यादा आबादी अनपढ़ और लाचार है। उन्हें क्यों गरीब और बेपढ़ बनाए रखना चाहते हैं ये हुक्मरान और ओहदेदार लोग? इसी भूत से डरते हैं ना। इक्कीस मार्च, मैं मरना नहीं चाहती। हालांकि ये देश रहने लायक तो क्या, होशो हवास में जीने लायक भी नहीं रह गया है, बावजूद इस त्रासदी के। लेकिन इनको हथियार सौंप देना निरी कायरता होगी, बुजदिली। आसिफ कहता है तुम जैसे लोगों को जुनून का कीड़ा काट लेता है। मैं हंसती हूँ। वो फिर कहता है कभी कभी मुझे लगता है खुदा ने हम इंसानों को गढ़ने के लिए जिस मिट्टी का इस्तेमाल किया होगा, ज़रूर ही हमारी मिट्टी कुछ अलहदा किस्म की रही होगी, शायद कुछ ज़्यादा खुरदुरी और पथरीली। बिल्कुल सच है ये। एक बात तो सोचो आसिफ, मैं कहती हूँ, जिस मुल्क में ज़िंदगी मौत से ज़्यादा खौफनाक और मौत ज़िंदगी से ज़्यादा आज़ाद हो गई हो, उस मौत से क्या डरना। ऐसे नहीं तो वैसे आ जाएगी, सड़क पर छटपटाते हुए, नदी में मुर्दा जिस्म की शक्ल में, किन्हीं दीवारों के बीच बंदूक की किसी गोली में बंद। फिर मुकाबला करते हुए मरने में क्या हर्ज है। आसिफ मेरी इस बात को हंसी में उड़ाता कहता है, मरना ही पड़े तो पूरी तरह न मर जाना जान। और हम दोनों देर तक हंसते रहते हैं। एक अप्रैल। आसिफ, कल तुमने मेरे जन्मदिन पर गुलाब भेजा था मेरे कैबिन में। सच बहुत खुशी हुई। तुमने कितने दिन की छुट्टी ली है प्रेस से? सच कहूँ आसिफ, कभी कभी मुझे तुम्हारी बहुत याद आती है। इस भरी पूरी दुनिया में लगता है बिल्कुल तन्हा हूँ, कोई अपना नहीं। जो अपने हैं वो अपनेपन से ज़्यादा डरे हुए लोग हैं। खुलकर न मोहब्बत कर पाते हैं, न अपना जोर चला पाते हैं। बेबस हैं बेचारे। हाँ, मैं अम्मी अब्बू की बात ही कर रही हूँ, खैर छोड़ो। आसिफ, अब हमें अपने निकाह के बारे में सोचना चाहिए। ऐसा होना हमारी मुहिम को तेज और पुख्ता करने के लिए भी ज़रूरी है। इंशाअल्लाह हम कामयाब होंगे। अचानक कुछ शोरगुल से मैं डायरी के पन्नों से बाहर आ जाता हूँ। वही अस्पताल का प्राइवेट रूम। कमरे में दो औरतें और दो आदमी दाखिल हुए। वे बेहद घबराए हुए थे। एक आदमी बूढ़ा और एक अधेड़। एक औरत ने शलवार कमीज़ पहना हुआ था। दूसरी जो पचास एक साल की थी ने बुरखा पहना था, जो लड़की की माँ थी। हीना कहाँ है वो? बूढ़े आदमी ने चिंतित स्वर में मुझसे पूछा। ऑपरेशन थिएटर में है अभी। कब आई ये यहाँ? मेरा मतलब कैसे? दूसरे आदमी ने पूछा। करीब दो घंटे पहले आज़ाद नगर की पुलिया के पास ये बेहोश पड़ी थी।
उनकी स्कूटर अब भी वहीं है, मैंने कहा। बुजुर्गवार खामोश थे। उनके चेहरे पर दुख और फिक्र की ताजी लकीरें उगाईं। फ़ोन पर कहा था इससे कि बाकी का काम कल कर लेना, घर आ जाओ अब। लेकिन वो नहीं मानी। कहा कि कल तो ये न्यूज़ जानी ही है, फिक्र मत करो अम्मी, आ जाऊंगी। बूढ़ी औरत बिसुरते हुए बोली, पहले ही कहा था भाभी जान की तालीम के फेर में ना पड़ो, निकाह कर दो इनका, जैसे हमने अपनी बच्चियों का कर दिया। आजकल पढ़ी लिखी लड़कियां ऐसे ही हाथ से छूट जाती हैं, मनमानी करती हैं। दूसरी औरत ने पहली को उलाहना दी। ये कोई वक्त है क्या आपा इस तरह की बातें करने का? दूसरे आदमी ने टोका। मैं वहां से उठकर बाहर आ गया। हालांकि उन लोगों के आ जाने से मुझे कुछ राहत मिली, बल्कि मन में ये भी आया कि अब ये लोग तो आ ही गए हैं, मैं चुपचाप निकल लूँ यहाँ से। लेकिन उस लड़की से कोई पूर्व परिचय न होने और बातचीत न होने के बावजूद न जाने कैसी आत्मीयता और श्रद्धा सी हो गई थी कि जाने का मन नहीं किया। उसकी फिक्रमंदी ने मुझे जाने नहीं दिया। हालांकि मैं ये जानता था कि अब यहाँ से चले जाना मेरे लिए सुरक्षित निर्णय होगा। पुलिस के झमेले जानता हूँ ना, हजार सवाल करेंगे। आप ही लेकर आए हैं उस एक्सीडेंट केस को यहाँ। क्या नाम है लड़की का? आप पहले से जानते थे इन्हें। जब आपने इन्हें देखा सड़क पर और कौन था इनके साथ? आपने पुलिस को फ़ोन क्यों नहीं किया? तब लड़की होश में थी या बेहोश? यहाँ तक इन्हें कैसे लेकर आए? वगैरह वगैरह। मरणासन्न लड़की को अस्पताल में पहुंचाने का शुक्रिया तो दूर, मुझ पर ही अजीबो गरीब बेतुके सवालों की बौछार और शक। नतमस्तक हूँ दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र की न्याय प्रणाली पर। लड़की अभी भी ऑपरेशन थिएटर में ही थी। मैं वापस प्राइवेट रूम में आ गया। लड़की के रिश्तेदार अब भी कमरे में थे। बीच में नर्सों की आवाजाही बनी रही। ये लोग अपने अपने दिलों के हाहाकार को दबाए मौन बैठे थे। बुजुर्ग औरत अलबत्ता रह रहकर बिलखने लगती थी। बार बार फ़ोन की घंटी बज रही थी और बुजुर्गवार फ़ोन लेकर बाहर चले जाते। बाकी समय वो सर झुकाए कुछ सोचते रहते। कभी कभी प्रतीक्षा भी कितनी उबाऊ और बोझिल हो जाती है। मुझे मनहूसियत भरी बेचैनी सी होने लगी। अतः मैं कमरे से बाहर बरामदे में निकल आया। मैंने एक सिगरेट जलाई और वहीं टहलकदमी करने लगा। रात बढ़ रही थी। अचानक वो सीनियर नर्स दौड़ती हुई आती दिखी, जो हीना को लेकर गई थी। ऑपरेशन थिएटर में वो घबराई हुई थी। लिसन, उसने मुझसे कहा। जी कहिए। बाकी पेमेंट तो कर दिया गया है, लेकिन ये कुछ इंजेक्शन्स और टेबलेट्स लानी होगी। ओ नेगेटिव ब्लड का इंतज़ाम भी करना होगा, स्टाफ में कम है, ज़रूरत पड़ सकती है। थोड़ा जल्दी जाइए प्लीज़, she is serious. उसकी घबराहट मेरी हताशा के बहुत करीब थी। नर्स जा चुकी थी। पर्चा मेरे हाथ में कपकपा रहा था।
शायद नर्स को नहीं पता कि लड़की के घर वाले आ चुके हैं। खैर, मैं बाहर आ गया। मुझे कुछ वक्त लगा ये सब लाने में। जब वापस लौटा तो सुबह अपनी आमद दर्ज करा चुकी थी। हालांकि रात ने भी अभी अपनी चादर पूरी तरह समेटी नहीं थी। अस्पताल का कॉरिडोर लोगों से भरा था। गहमा गहमी थी। पत्रकार, फोटोग्राफर्स, रिश्तेदार, मीडियाकर्मी। कैमरों की पगलाई सी आंखें इधर उधर घूम रही थीं। उन्हें बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था कि वो अपना फोकस उन गुस्साए नौजवानों के चेहरे पर करें जो तमतमाए हुए खड़े हैं एकजुट में, या लड़की के उदास रिश्तेदारों पर, या फिर उन तमाशबीनों को रोशनी के घेरे में ले लें जिनके पास माइक लिए कोई एंकर किसी सनसनीखेज खबर का इंतज़ार कर रहा है। एक खौफ की चिंगारी सी भीतर तक कौंध गई। यानी ही ना अब मैं बहराया सा सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। लिफ्ट मेरे दिमाग से अपना होना पोंछ चुकी थी उस खास वक्त में। लेकिन ये भीड़, एक मरा हुआ मनुष्य इस समय जीवित मनुष्य की तुलना में कहीं ज़्यादा कह रहा है। उसके शरीर से बहता हुआ रक्त शरीर के भीतर दौड़ते हुए रक्त से कहीं ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। एक तेज हवा चल रही है और विचारों, स्वप्नों, स्मृतियों को फटे हुए कागजों की तरह उड़ा रही है। एक अंधेरी सी काली चीज हिंसक पशुओं से भरी हुई एक रात चारों ओर इकट्ठा हो रहे हैं। एक लुटेरा, एक हत्यारा, एक दलाल आसमानों, मैदानों, पहाड़ों को लांघता हुआ आ रहा है। उसके हाथ धरती के मर्म को दबोचने के लिए बढ़ रहे हैं। मैं घबराया हुआ नर्सों के रूम की ओर लपका, जहां वही सीनियर नर्स बैठी कुछ लिख रही थी। सिस्टर, ये मेडिसिन्स आपने मंगाई थी। मैंने पर्चा उसे दे दिया और ये ब्लड ओ नेगेटिव। मैंने अपने हाथ की कपकपाहट दिल तक महसूस की। यस यस, नर्स ने मेरे हाथ से सब चीज़ें ले ली। How she is now? मेरी आवाज़ मेरी धड़कनों के साथ किसी अंधेरे कुएं में डूबती जा रही थी। नर्स कुछ देर वैसे ही लिखती रही। मैं जवाब की प्रतीक्षा में मानो सदियों से खड़ा था। मुझे लगा धरती कांप रही है, पर बाद में महसूस हुआ वो मेरे पैर थे। तुम कह रहे थे तुम कोई नहीं लगते उस लड़की के। नर्स ने पेन को रोक चश्मे में मेरी ओर झांकते हुए कहा। जी कुछ भी नहीं, मैंने कुछ अचकचाते हुए कहा। हम्म, उसने कहा, फिर चश्मा उतारते हुए मुस्कुराकर बोली, कुछ देर में उन्हें आईसीयू में शिफ्ट कर दिया जाएगा। You can meet her in half an hour. Good luck. शुक्रिया। मैंने बाहर आते हुए एक लंबी सांस खींची, जैसे किसी गहरी खाई तक आते आते अचानक खींच लिया हो किसी ने पीछे से। मुझे लग रहा था जैसे शरीर ये खुशी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है। सचमुच मैं बहुत थक गया था। वहीं विजिटर सोफे पर बैठ गया। वहां से नीचे खड़े लोग दिख रहे थे जो जमा थे। मैंने अंदाज़ा लगाया वो औरतें और बुजुर्ग लड़की के रिश्तेदार होंगे। वो अपोजिट पार्टी के लोग, वो मीडियाकर्मी, वो दूसरे मरीजों के रिश्तेदार, वो तमाशबीन, वो पुलिस अफसर, वो नेता, वो अखबार का संपादक या मालिक। मैं लिफ्ट से नीचे उतर आया और भीड़ में से होता हुआ अस्पताल के बाहर लॉन में आ गया।
जेब से विल्स का पैकेट निकाला, एक सिगरेट निकालकर होठों में दबा ली। लाइटर से उसे सुलगा, मुलायम धूप पर टहलने लगा। सोच रहा था लड़की को होश आ जाएगा तो वो कैसे पहचानेगी मुझे। उसे अपना परिचय ज़रूर दूँगा। कहूँगा कि मोहतरमा, आज आप जो मुस्कुरा रही हैं सिर्फ़ मेरी बदौलत। I am proud of you Hina. You are a amaze. तुम लाखों करोड़ों उन लड़कियों से बेहतर हो जो आसान और निरर्थक सी ज़िंदगी इन्हीं अन्यायों और जातियों को सहते हुए गुजार देती हैं। मैं उसका हाथ अपने हाथ में ले लूँगा। जीवन में न जाने कितनी तरह की लड़कियों से जान पहचान हुई। स्कूल, कॉलेज, नौकरी, जलसों में कुछ के साथ दिनों से लेकर महीनों तक प्रेम प्रसंग भी चले, लेकिन अंततः खुद ही पीछे हो गया। न जाने क्या चाहता था मैं, जो मुझे उन खूबसूरत बुद्धिजीवी, होशियार, अमीर लड़कियों से नहीं मिला। और आज इतनी नामालूम सी इस अजीबो गरीब मुलाकात में मुझे क्यों लग रहा है ऐसा कि तुम ही हो वो लड़की जिसे मैं दोस्त बनाना चाहता था। एक सुरसुरी सी मन में कौंध गई। तभी मेरी नज़रें गेट के पारदर्शी दरवाजे को लांग भीतर की भीड़ का मुआयना करने लगी। एक पतला दुबला लड़का जींस कुर्ता, गोरा रंग, बेतरतीब दाढ़ी, चमड़े की चप्पलें पहने लोगों से घिरा खड़ा था। उसके बाल बिखरे हुए थे। चेहरे पर एक शांत परिपक्वता भरा रोष था। वो लोगों से कम बातचीत कर रहा था और बार बार ऑपरेशन थिएटर को जाने वाली सीढ़ियों की ओर देख रहा था। आसिफ मेरे मुँह से निकला। आसिफ हीना का दोस्त। आसिफ उस भीड़ से निकलकर अलग जाकर खड़ा हो गया था और इधर उधर देखने लगा, जैसे कुछ खोज रहा हो। उसकी आँखें छोटी पर सपनों से भरी थी। उसके चेहरे पर थकावट थी, लेकिन उसके पीछे एक संकल्प और जिद दिप दिपा रही थी। वो अस्पताल के मुख्य द्वार पर आकर खड़ा हो गया था, अकेला। उसकी नज़रें अब भी किसी को खोज रही थीं। मैं उसके ठीक सामने के लॉन में टहल रहा था, सिगरेट पीता हुआ। फिर उसने पास से निकलती दो एक नर्सों से कुछ पूछा। मुझमें और उसमें कुछ फीट का फासला था। मैं उसके पास से होता हुआ एक बार दोबारा सीढ़ियाँ चढ़कर ऑपरेशन रूम के द्वार तक गया। बंद दरवाज़ों को देख मुस्कुराया। वहीं से मैंने मुस्कुराकर हाथ हिलाया। खुदा हाफिज हीना। सीढ़ियाँ उतरते हुए पार की मैंने। कैमरामैन, फोटोग्राफर्स, पुलिसकर्मियों, अखबार नवीसों, तमाशबीनों, अस्पताल कर्मचारियों आदि की भीड़ को चीरता हुआ तेज़ी से अस्पताल के मुख्य दरवाजे की तरफ़ बढ़ा। आसिफ अब वहाँ नहीं था। मुझे लग रहा था हीना की थकी मगर मुस्कुराती आँखें मेरी पीठ से चिपकी हुई हैं और अस्पताल के मुख्य द्वार तक आकर मुझे शुक्रिया कर रही हैं। मैं तेज़ी से पार्किंग तक आया। कार स्टार्ट की और अस्पताल अहाते से बाहर मोड़ ली। फ़ोन बज रहा था, माँ का था। कब आओगे घर? सुबह होने को आई। अभी तक काम खत्म नहीं हुआ क्या? खत्म हो गया, लौट ही रहा हूँ। माँ आज कुछ अच्छा बनाकर रखना, मैंने कहा। बहुत भूख लगी है। अभी आप सुन रहे थे डॉक्टर वंदना शुक्ल जी की लिखी कहानी, सहर होगी किसी स्याह रात के बाद।